सर बताएँ।
तो अनिल जी देखिए, ये शेयर की मैं आपको फंडामेंटल्स बताऊंगा, इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं, मैं आपको ये आपको रिस्क रिवॉर्ड देखना है।
जी। जी।
इसी तरह से पिचासी रुपए पे मैंने रिलायंस इंफ्रा कहा था कि इट्स अ नो ब्रेनर, बारह रुपए पे येस बैंक कहा था, बारह रुपए में वो खराब था, सोलह रुपए में आपको अच्छा लगता है।
सही बात है।
अब आपको बताऊं मैं, शेयर का नाम है जेपी।
हम्म।
अनिल जी छब्बीस परसेंट जेपी पावर में होल्डिंग, साढ़े yes JP associate, उनकी उनकी छब्बीस परसेंट होल्डिंग जेपी पावर में है।
जेपी कौन सा? Infra, JP JP associate,
साढ़े सात सौ करोड़ उन्होंने एलसीएलटी में जमा करा रखे हैं जो वापस आएंगे। एसपीवी बना रखी है on the sports city and Noida, जिसमें पांच हजार करोड़ के एसेट जाएंगे। आप होटल, हॉस्पिटैलिटी प्लांट और पांच मिलियन टन सीमेंट मध्य प्रदेश में जो है, अगर आप सब ऑफ पार्टनर करेंगे तो अड़तीस से चालीस हजार करोड़ के एसेट्स, दो हजार करोड़ की मार्केट कैप, इसका भाव मेरे हिसाब से पच्चीस रुपए होना चाहिए। लेकिन अनिल जी ये एक दिन में नहीं होएगा क्योंकि आपको पता है। लेकिन आप फंडामेंटल पे जाइए, debt is now going to be less than five thousand crore, ये एक मिसनोमर था सारा कुछ। So the assets are clean. और, और अगर आप, आप बोल रहे हो पावर चल रहा है, इंफ्रा चल रहा है, रियल एस्टेट चल रहा है, हॉस्पिटैलिटी चल रहा है, hotel, JP hotel is five fifth largest in the country, तो you cannot but miss it. अब दस रुपए पे नौ रुपए में आपको नहीं अच्छा लगता, कल को बीस रुपए हो जाए फिर मत चेस करिएगा। तो थोड़ा सा रिस्क अगर आप ले सकते हैं, एक दो परसेंट या पांच परसेंट डाल दीजिए। शेयर बाजार बुलिश है और एसेट्स जो जहां नेग्लिजिबल क्वालिटी होती थी अब वो क्वालिटी आ रही है। इस कारण से अनिल जी मेरी सजेशन है, it is not a disclosure to buy or sell. We have clients who have made position and we will sit through for the next two, three, five years for this to become a multi-bagger. If it high risk, high return, Anil ji.
high risk high return. हम्म, तो आप उतने ही रिस्क लें जितना आप ले सकते हैं, उतने ही डालें जिसमें आपको ये लगे कि भाई मेरा आधा रह गया, डूब गया तो मुझे तकलीफ नहीं, बराबर ना?
बिल्कुल अनिल जी, फिर आप ये ना कहिए कि हमने बोला नहीं, हम बोल रहे हैं तो कोई डिलीजेंस से बोल रहे हैं, आपको फैक्ट्स दे रहे हैं।
हाँ,
हाँ। इसमें it's not it is not a disclosure to buy or sell, you do your own checkup. But
पंद्रह रुपए की कटिंग चाय पिए भूल गए।
बिल्कुल अनिल जी, अगर, अगर आपने इक्कीस सौ पचास में पेटीएम लिया तो मैं नाम नहीं लेना चाहता, एक बहुत बड़ी ब्रोकिंग हाउस है, एम से स्टार्ट होती है, अठारह सौ पचहत्तर में बाय निकाली, हाँ वो जो भी है, और फिर बेचने को, तो जब इंडेक्स साठ हजार जाता है वो पचहत्तर हजार का टारगेट देता है, जब पचास आता है वो चालीस देता है।
<laughs> और पीछे ऐसे।
इससे तो मेरी सोलह साल की बेटी बेटर, बेटर बता दी कि पापा I will tell you better, I am not saying good और बैड।
नहीं वो तो सर आप, वो तो बेटर होनी है सर, आपकी बेटी है।
अनिल जी नहीं नहीं Anil ji, take it in a pinch of salt. अगर आप पेटीएम और नायका में इतने इमेंसिपेटेड होते हैं तो real assets are lying.
सही बात है, correct,
आपको कभी पता था कि पिचासी रुपए पे नॉट इवन आठ सौ करोड़ की मार्केट कैप थी रिलायंस इंफ्रा की, जिसके पास सारे एसेट्स हैं और दो हजार करोड़ की तो कैश आने को है। So I am not saying that these are villains, they have gone through the worst, but they can become out performer. So if you commit five percent of your capital Anil ji and it doubles triples, then you will remember us.
Absolutely, बिल्कुल। तो ये, वही वाली बात है, कटिंग चाय पान खा के थूक दिया, जो आपको अच्छा लगे वो वाला मुहावरा यूज कीजिए और उतना ही लीजिए जहां आपको नुकसान, जैसे वो हम हीरो जीरो कॉल देते हैं ना एक्सपायरी के दिन, ये उस तरह का हीरो जीरो कॉल है डार्क हॉर्स आपके लिए।